सो है गाइस, क्या आप भी YouTube पर सर्च हिस्ट्री यानी कि कुछ इस तरह से दिखाई देता है उसको आप डिलीट करना चाहते हो, या आप वॉच हिस्ट्री जो आप वीडियो देखते हो कुछ इस तरह से यानी कि जो जो आप वीडियो देखते हो उसको यानी कि कुछ इस तरह से शो करता है उसको भी आप डिलीट करना चाहते हो, तो आप इस वीडियो को पूरी एंड तक देखें विदाउट स्किप किए, क्योंकि हमने आपको इस वीडियो में बहुत ही आसान तरीके से बताया कि किस तरह से आप यानी कि वॉच हिस्ट्री और सर्च हिस्ट्री दोनों को आप डिलीट कर सकते हो जस्ट वन क्लिक में। तो गाइज आप इस वीडियो को पूरी एंड तक विदाउट स्किप किए। एंड अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। इसी तरह की वीडियो मिलती रहती है हमारे चैनल पे। तो गाइज करते हैं वीडियो को स्टार्ट।
सो गाइज यहाँ से फोन के स्क्रीन पे आ चुके हैं और YouTube की सर्च हिस्ट्री को और वॉच हिस्ट्री को जस्ट वन क्लिक में किस तरह से डिलीट करेंगे चलिए मैं आपको बताता हूँ। सो आपको पहले YouTube ओपन कर लेना होता है। सो आपको ऊपर की साइड जो सर्च बार दिखता है कुछ इस तरह से जस्ट क्लिक करेंगे तो यहाँ से आपने को सर्च करता है कि आप यानी कि जो चीज़ भी आप जितनी बार सर्च किए होंगे यहाँ पे आपको शो करता है। सो आपको अगर एक एक करके डिलीट करते हो बहुत सारा आपको टाइम लग जाता है, बट आपको मैं एक क्लिक में डिलीट करने के लिए यहाँ से आपको लाइब्रेरी वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। देन जैसे ही क्लिक करते हो लाइब्रेरी वाले ऑप्शन पर, सो आपको ऊपर की साइड क्लिक करना है। देन आपकी लोगो ऊपर की साइड शो करती है कुछ इस तरह से, जस्ट यहाँ पे आपको क्लिक कर लेना है। सो जैसे ही क्लिक करते हो यहाँ से आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस होगा। सो उसके बाद यहाँ से आपको सेटिंग का ऑप्शन कुछ इस तरह से दिख जाएगा। सो आपको सेटिंग का ऑप्शन पर क्लिक करना है। सो जैसे ही क्लिक करते हो यहाँ से आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस होगा। यहाँ से आपको हिस्ट्री एंड प्राइवेसी के ऑप्शन मिलता है। सो कुछ इस तरह से, सो यहाँ पे आपको क्लिक कर लेना है हिस्ट्री एंड प्राइवेसी वाले ऑप्शन पे। सो उसके बाद यहाँ से आपको सेकंड नंबर पे क्लियर search history दिखाता है। सो आपको इस पर क्लिक कर लेना है और अपनी सर्च हिस्ट्री को डिलीट कर देना है। परमानेंटली डिलीट होता है, अगर आप चाहते हो फिर से रिकवर करना तो नहीं होगा। सो यहाँ से जैसे ही क्लिक करते हो यहाँ से आपको एक और मिलता है क्लियर सर्च हिस्ट्री, इस पर आपको क्लिक कर लेना होता है। जैसे आप क्लिक करते हो आपकी जो भी सर्च हिस्ट्री होती है जो क्लियर हो जाती है, परमानेंटली डिलीट हो जाती है। सो आप उसको रिकवर भी नहीं कर सकते। सो चलिए यहाँ से मैं आपको बैक करके दिखाता हूँ कि जो हमारी सर्च हिस्ट्री थी वो डिलीट हुई कि नहीं हुई। यहाँ से आप देख सकते हो कि जो भी हमारी सर्च हिस्ट्री थी यहाँ से बहुत सारा आपको शो हो रहा था, सब क्लियर हो चुका है, सब डिलीट हो चुका है। और गई चलिए मैं आपको वॉच हिस्ट्री जो कुछ इस तरह से दिखाता है उसको चलिए मैं आपको डिलीट करके दिखाता हूँ। सो अगर आप चाहते हो कि एक एक करके डिलीट करें तो बहुत सारा आपको टाइम लग जाएगा और यहाँ से रिमूव फ्रॉम हिस्ट्री करते करते आप थक जाओगे। सो एक क्लिक में किस तरह से डिलीट करेंगे चलिए मैं आपको बताता हूँ। सो आपको ऊपर की साइड जो लोगो दिख रहा है सो आपको उस पर क्लिक कर लेना है। देन यहाँ से आपको सेटिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। सो आपको फिर से आपको प्राइवेसी और स्टोरी वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। देन उसके बाद आप देख सकते हो कि ऊपर की साइड ही आपको क्लियर वॉच हिस्ट्री, जस्ट आपको इस पर क्लिक करना है। देन यहाँ से फिर से आपको क्लियर वॉच हिस्ट्री पर क्लिक कर देना है और देन आपकी जो भी यानी कि हिस्ट्री थी वो सब कुछ डिलीट हो चुकी है। और यहाँ से फिर से बैक करके मैं आपको दिखाता हूँ कि क्लियर हुआ है कि नहीं हुआ है। सो यहाँ से हम जैसे ही बैक आते हैं और तो यहाँ पे आपको एक भी हिस्टोरी देखने के लिए नहीं मिलता है। जो भी यहाँ पे पहले शो कर रहा था एक भी यहाँ पे नहीं शो कर रहा है, सब डिलीट हो चुका है, सब रिमूव हो चुका है। सो गाइज आप इसी तरह से एक क्लिक में यानी कि सर्च हिस्ट्री और वॉच हिस्ट्री को डिलीट कर सकते हो। तो गाइज आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट कर दीजिए।